नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका NR STUDY में। हम बात कर रहे थे टीचिंग मेथड की। दो शिक्षण विधि हमने पढ़ ली थी, आज पढ़ते हैं तीसरी शिक्षण विधि। आगे से स्टार्ट करते हैं, सिलसिलेवार तरीके से हम पढ़ेंगे पूरा का पूरा। तो अब तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिएगा, क्यों आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण सामग्री यहाँ से मिलेगी जो आपके लिए बहुत सार्थक साबित होगी। देखिएगा, हमने बात कर ली थी दो मेथड तक, अब तीसरा मेथड आज पढ़ रहे हैं हम, व्याकरण विधि। हम व्याकरण विधि काम में लेंगे, व्याकरण विधि आज पढ़ेंगे। आज ग्रामर मेथड क्या है, देखिए इसको समझे क्या कहती है। इस विधि में मुख्य रूप से व्याकरण के नियमों का ज्ञान कराया जाता है, व्याकरण के नियमों को बताया जाता है व्याकरण विधि। इस विधि में व्याकरण के नियमों को अत्यधिक महत्व दिया जाता है, जिसके कारण भाषा का प्राकृतिक रूप से विकास नहीं हो पाता। देखिएगा कि नेचुरलिटी एक अलग होता है। हम किसी चीज को, अगर किसी भाषा को नियमों में बांध देते हैं तो व्यवहारिकता खत्म हो जाती है। देखिए कैसे प्राकृतिक रूप से हम नेचुरलिटी एक तरीके से देखें, किसी बच्चा कोई हॉस्टल में रहता है, अगर वहां के नियम स्ट्रिक्ट है, बहुत ज्यादा नियम है, रूल्स एंड रेगुलेशन ज्यादा है वहां, तो बच्चा क्या होता है, प्राकृतिक जो नेचुरल, जो इसकी नेचुरलिटी है, स्वभाव कैसा है, वो बाहर नहीं आ पाता। ज्यादा बंदिशें होती है, दब के रहता पूरे नियम कायदों में, तो ये प्राकृतिक रूप से विकास उसका नहीं हो पाता जैसा चाहता है नेचुरलिटी के हिसाब से। उसी प्रकार इस विधि में व्याकरण के नियमों को अत्यधिक महत्व दिया जाता है, जिसके कारण भाषा का प्राकृतिक रूप से विकास नहीं हो पाता। इसमें नियमों का अत्यधिक अभ्यास होता है। सबसे ज्यादा एक्सरसाइज जो किया जाता है, प्रैक्टिस जो करी जाती है, वो नियमों की करवाई जाती है, जिसमें जिसे कक्षा में नीरसता आती है। देखिए नीरसता मतलब, नीरसता क्या होती है, नीरसता शब्द पकड़िएगा इस शब्द को, नीरसता। हमेशा साइकोलॉजी और टीचिंग मेथड में ऐसे ही शब्दों को पकड़े आप, जब तक इन शब्दों का आपको नॉलेज पता नहीं, इनका मीन्स पता नहीं, तब तक टीचिंग मेथड आपको समझ में नहीं आएंगे। तो देखिए नीरसता क्या होती है, नीरसता को अगर हम देख लें ऐसे, नीरस, बिना रस के, जिसमें कोई स्वाद ना हो, तो यहाँ यहाँ स्वाद कोई मसाला चटनी का तो है नहीं, तो निराश, नीरसता, निराश, नीरस मतलब हो गया बिना रस के। तो मतलब ये है कि इंटरेस्ट क्रिएट नहीं हो पाता, रुचि नहीं आती, बच्चा बोर होने लग जाता है। अगर देखिए, अगर आपको एक ही कंटिन्यू दो घंटे क्लास अगर मैथमेटिक्स की लगे दी जाए और मैथमेटिक्स में आपको नियम बताया जाए, विधियां बता दी जाए, तो आप बोर हो जाते हैं कक्षा में। हालांकि मेरे जैसे ज्यादा ही बोर हो जाते हैं क्योंकि मैथमेटिक्स तो ज्यादा ही अच्छी है मेरी, इस कारण से। तो अगर नियमों का अत्यधिक अभ्यास करवाया जाता है तो कक्षा में क्या आती है, नीरसता आ जाती है, यानी कि बच्चे रुचि नहीं लेते, बोर हो होने लग जाते हैं, किसी को नींद आने लग जाती है। उसी तरीके से ये विधि ज्यादा काम में नहीं ली जाती। क्यों नहीं ली जाती? जब नीरसता आ जाती है तो वही इस विधि को लेके करेंगे क्या? भाषा तो अनुकरण से सीख ली जाती है, परंतु व्याकरण को हमेशा नियम द्वारा ही सीखा जा सकता है। हाँ जी, देखिएगा कैसे अनुकरण द्वारा सीख ली जाती है। देखें भाषा को, बच्चा जब जन्म लेता है तो उसके पास भाषा नहीं होती। हालांकि भाषा सीखने की शक्ति जन्मजात होती है, जैसा कि चोमस्की ने कहा था, हम पढ़ चुके हैं। लेकिन भाषा जब बच्चा जन्म लेता है परिवार में, तो परिवार के जो लोग बातचीत करते हैं, जिस तरीके से वो वाद विवाद करते हैं, वार्तालाप करते हैं, उनका अनुकरण करके, अनुकरण का मतलब हूबहू वैसा करने की कोशिश करके वो भाषा सीख जाता है। क्योंकि भाषा अभिव्यक्ति का माध्यम है, विचारों के विचारों अभिव्यक्ति का माध्यम है, तो वो भाषा तो सीख जाता है, परंतु व्याकरण, व्याकरण को सीखने के लिए हमें नियम समझने पड़ते हैं। कैसे, कैसे, जब ये कैसे ये शब्द, जैसे हम बोला, मैंने कैसे भी बोला, ये शब्द भी जब ऐसे तो ऐसे, ऐसे तो हमने समझ लिया ये भाषा में कैसे शब्द क्या, लेकिन इस शब्द को इसकी व्याकरण को समझना पड़ेगा। तो हम क को भी अलग करेंगे, फिर ऊपर ए की मात्रा करेंगे, फिर स को अलग करेंगे, फिर ऊपर ए की मात्रा करेंगे। इस प्रकार इसका नियम हो गया। इस नियम को सीखा, सीखना पड़ेगा तो ही हम व्याकरण को सीख पाएंगे। बाकी भाषा को सीखने के लिए व्याकरण की आवश्यकता नहीं पड़ती। क्या व्याकरण पद्धति में भी आगमन निगमन प्रणाली काम ली जाती है। निगमन प्रणाली के अंतर्गत अध्यापक द्वारा बताए गए व्याकरण के नियमों को छात्र द्वारा रट रख लिया जाता है या रट लिया जाता है, ये निगमन प्रणाली कहलाती है। आगमन प्रणाली के अंतर्गत नियमों द्वारा विद्यार्थी अनुसरण अपने स्वयं के उदाहरण और सिद्धांत बनाते। देखिए आगमन और निगमन, देखिएगा निगमन प्रणाली के अंतर्गत आगे हम पढ़ेंगे, निगमन प्रणाली को अच्छे से बताएंगे। इससे पहले देखिए निगमन प्रणाली, निगमन प्रणाली वो जिसमें पहले नियम दिए जाते हैं फिर हम उदाहरण की बात करते हैं। जब अध्यापक पहले नियम बताता है और उसके बाद क्या बताता है उनको, उदाहरण। ठीक है, पहले क्या बताता है निगमन प्रणाली के अंतर्गत, तो पहले नियम बताता है फिर उदाहरण की ओर चलता है। लेकिन आगमन की बात करें, आगमन में पहले क्या हुआ, जब देखो टीचर ने पहले नियम बता दिए फिर उदाहरण की ओर गया, बच्चे सीख लेते हैं नियम को और फिर उदाहरण को भी सीख लेते हैं। जब बच्चे जो हैं फिर उदाहरण से जो उदाहरण दिया उन उदाहरणों से सिद्धांत की ओर चलते हैं।
ठीक है, तो ये है आगमन और निगमन की बात। ये पद्धति छात्र स्वयं सीखते हैं, अपना आप सीख जाते हैं, जैसा कि मैंने कहा था बाद में सीखते हैं अप्रत्यक्ष रूप से, कल बात की थी। निगमन प्रणाली अरुचिकर होती है क्योंकि ये रटने पर जोर देती है। अरुचिकर, रुचि आती नहीं। क्यों नहीं आती रुचि? जैसा कि पहले आपने बात कर दी कि नीरसता है, नीरसता है तो रुचि नहीं आती। रुचि क्यों नहीं आती कि इसमें नियम होते हैं और नियम रटवाए जाते हैं। रट, रट्टा मारो, रट्टा मारो। जब रट्टा मारते हैं इंटरेस्ट नहीं आता, क्योंकि कॉन्सेप्ट क्लियर होता नहीं। सिर्फ रट्टा मारना, नियम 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 रटते जाओ, तो इसे क्या अरुचि उत्पन्न होती, रुचि उत्पन्न नहीं होती। व्याकरण विधि द्वारा छात्रों को ध्वनियों का ज्ञान और शुद्ध वर्तनियों का ज्ञान हो जाता है। इसके अलावा विराम वो कारक चिन्ह का भी ज्ञान होता है। देखो व्याकरण विधि द्वारा, व्याकरण हम जब सीखते हैं तो शुद्ध वर्तनी की ध्वनि, जैसे कि हमारे यहाँ भी देखो स और ह की प्रॉब्लम लगभग सब सब जगह है, स को ह बोलना, ह को स बोलना। जब हम व्याकरण को सीख जाते हैं तो ये जो ध्वनियां हम बोलते हैं, जो शब्द बोलते हैं, उन शब्दों को शुद्ध तरीके से बोल लेते हैं, शुद्धता के साथ। और इसके साथ जो जो व्याकरण में कहाँ अल्प विराम लगता है, कारक चिन्ह कहाँ लगता है, पूर्ण विराम कहाँ लगता है, कोमा कहाँ लगती है, इन सबको हम समझ जाते हैं। व्याकरण के ज्ञान से भाषा में कम अशुद्धियां होती, सीधी सी बात है। जब हम व्याकरण सीख जाते हैं तो हमें शुद्धता प्राप्त हो जाती है शब्दों की। जब शब्द हमें शुद्ध रूप से बोलने आ जाते हैं तो भाषा में ऑटोमेटिकली अशुद्धि कम होती है और शुद्धता आ जाती है। ठीक है, तो ये तो हो गई अपने व्याकरण विधि। अगली बात करें इकाई विधि की, यूनिट मेथड की बात करें। यूनिट मेथड क्या है? यूनिट मेथड जो अच्छे से पढ़ के आए हैं बीएड या बीएसटीसी अच्छी कॉलेज जिनमें, उनको तो यूनिट प्लान करवाए होंगे। चलो नहीं करवाए तो आज इसे शॉर्टली समझ लेते हैं। इकाई विधि का जन्म गेस्टाल्ट, जिसे समग्र संपूर्ण की धारणा के आधार पर हुआ है। समग्र, समग्रता और संपूर्ण दो शब्द हैं। संपूर्णता के साथ समग्र रूप से चलना, सतत के सतत एक प्रकार से कह सकते हैं। इस विधि का प्रवर्तक अमेरिकन शिक्षा शास्त्री मोरिसन, प्रवर्तक मोरिसन, जिसे 1920 में इस विधि को दिया, यूनिट मेथड। ये अध्ययन में महत्वपूर्ण होती है। इस विधि द्वारा ही अध्यापक दैनिक पाठ योजना का निर्माण करते हैं, दैनिक पाठ योजना का निर्माण करते हैं। देखिएगा, कैसे करते हैं, ये है क्या यूनिट प्लान, कैसे देखें। हम जैसे किसी ने बीएड की हो तो उनको पता होगा कि हमें क्लास में जब लेसन दिया जाता था, लेसन लेसन प्लान किया है, जब हम लेसन जब प्लान करते थे, लेसन प्लान, तो हमें यूनिट प्लान भी बताया होगा। यूनिट प्लान में क्या होता है, जो इकाइयां होती है उन इकाइयों को, जैसे कि एक एक लेसन हो गया, एक इकाई हो गई, इकाई में अलग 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 टॉपिक होते हैं या अलग अलग लेसन होते हैं, उन लेसन को किस किस तरीके से पढ़ना है उनको अलग अलग डिवाइड करते हैं, पृथक पृथक तरीके से, अलग अलग एक एक करके पढ़ते हैं, अंश अंश दोनों को अंश अंश करके पढ़ते हैं, खंडों में विभाजित करके पढ़ते हैं। जैसे कि एक इकाई है उसको लगभग इसके चार टॉपिक तैयार कर लिए, चार भागों में उसको बांट दिया और चारों टॉपिक चार चार लेसन करके उसको पढ़ा हमने। तो यही लेसन प्लान है या यूनिट प्लान किसे हम कह रहे हैं, यूनिट प्लान की बात कर रहे हैं। ये विधि पूर्ण से अंश की ओर है। पूर्ण से अंश की ओर कैसे, देखिएगा, यूनिट प्लान, पूरा यूनिट, पूरा यूनिट पढ़ा, उसको फिर अंश में भागों में बांट दिया, छोटे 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 टॉपिकों में। अंश की बात ऐसे, पूर्णता से अंश की ओर। ये विधि समानता के सिद्धांत पर कार्य करती है, समानता के सिद्धांत पर। समानता के सिद्धांत पर कैसे, टॉपिकों को समान रूप से बांट दिया जाएगा। इस इकाई विधि में संपूर्ण विषय वस्तु को ध्यान में रखा जाता है, संपूर्ण विषय वस्तु को ध्यान में रखा जाएगा, किसी एक विषय वस्तु को नहीं। ऐसा नहीं है कि हमने किसी जो टॉपिक आता है किसी टॉपिक को छोड़ दिया और या, या फिर किसी को ज्यादा ले लिया, ऐसा नहीं है। संपूर्ण विषय वस्तु को शामिल करना पड़ेगा। ये एक मनोवैज्ञानिक वैज्ञानिक विधि है, इसमें जो अधिगम प्रक्रिया होती है वो व्यवस्थित होती है, सिस्टमेटिक तरीके से होती है, पूरी मनोवैज्ञानिक तरीके से। मतलब कैसे मनोवैज्ञानिक तरीके से, जैसे देखिएगा जब हम लेसन प्लान करते हैं तो उनमें प्रस्तावना क्वेश्चन भी होते हैं, जिसे हम पूर्व ज्ञान से नए ज्ञान की ओर आते हैं, बच्चों से क्वेश्चन किए जाते हैं, फिर उन्हें हम गृह कार्य भी देते हैं, हैं उनको बांटा जाता है, अनु अनुप्रयोग वगैरह, ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक, हम सब कौशलों की बात करते हैं। तो ये एक मनोवैज्ञानिक विधि है जो बच्चों के मनोविज्ञान के आधार पर संपन्न होती है। ये विधि छात्रों को स्वयं अध्ययन करने के लिए प्रेरित करती है, सेल्फ स्टडी, स्वयं अध्ययन के लिए भी प्रेरित करती है। कैसे?
बच्चों को एक टॉपिक, जैसे टॉपिक के द्वारा हम समझाया जाता है, यूनिट प्लान के द्वारा ये बता दिया, तो जब गृह कार्य दिया जाता है, तो गृह कार्य जब दिया दिया जाता है इस विधि के द्वारा, तो गृह कार्य जब दिया जाता है तो बच्चा घर पे करता है वो, तो जब घर पे करेगा, सेल्फ अध्ययन करेगा, ठीक है, क्योंकि पुनरावर्ती क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, उसके बाद गृह कार्य भी दिया जाता है। जब गृह कार्य दिया जाता है तो पढ़ेगा घर जाके, तो सीधी सी बात है सेल्फ अध्ययन प्रेरित होगा। इस विधि में छात्रों में व्यवहारिक ज्ञान का विकास होता है, उन चिंतन शक्ति का भी विकास इस विधि के माध्यम से विद्यार्थियों में होता है। व्यवहारिक ज्ञान, व्यवहारिक नियम सिद्धांत की बात नहीं, सैद्धांतिक ज्ञान की बात नहीं, व्यवहारिक ज्ञान की प्राप्ति इससे होती है भाई, व्यवहारिक ज्ञान का विकास होता है इससे। व्यवहार के रूप में वार्तालाप के माध्यम से ये बच्चा सीखता है। कैसे व्यवहार के कैसे, जब इसमें जब प्रस्तावना में जब क्वेश्चन पूछे जाते हैं, प्रस्तावना क्वेश्चन शुरू से लेके, तो फ्रीडम छोड़ा जाता है और बच्चों से आंसर पूछा जाता है, उनके पूर्व ज्ञान को मापा जाता है कि इन बच्चों के पास पूर्व ज्ञान कितना है, उस पूर्व ज्ञान के आधार पर ही नए ज्ञान उनको दिया जाता है, तो उसी का अनुसार उनको व्यवहारिक ज्ञान की प्राप्ति होती है। चिंतन शक्ति, चिंतन शक्ति का विकास कैसे, बच्चा सोचेगा, चिंतन करेगा, मनन करेगा, क्वेश्चन पूछा जाता है जिग तरीके से जब क्वेश्चन होता है, तारतम्यता के साथ जब क्वेश्चन पूछा जाता है तो बच्चा चिंतन करता है, क्योंकि उत्तर से क्वेश्चन किया जाता है उसी तरीके से। अब बात करें इसकी परिभाषाएं भी, इकाई शिक्षण विधि की परिभाषाएं भी है, क्या है देखें, बहुत मुख्य मुख्य परिभाषा देखें। मॉरिसन क्या कहता है, इकाई शिक्षण विधि की प्रक्रिया वातावरण संगठित कला एवं विज्ञान है। मॉरिसन की ये आप टीचिंग जो है, इसकी टीचिंग मेथड की ये परिभाषा है इकाई शिक्षण विधि की, देखें यूनिट प्लान की, यूनिट मेथड जो है ये, इसकी ये परिभाषा बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि इसका प्रवर्तक मॉरिसन ही है। इकाई शिक्षण विधि की प्रक्रिया वातावरण संगठित कला एवं विज्ञान है, कला एवं विज्ञान दोनों मानता है। वातावरण संगठित यानी कि वातावरण के संगठन के द्वारा ही तैयार होती है। बात की वातावरण संगठित कला और विज्ञान है, क्योंकि कला एक व्यवहारिक रूप से देखें, विज्ञान नए नए ज्ञान से, पूर्व ज्ञान से नए ज्ञान की ओर चलते हैं, ठीक है। अन्य के अनुसार कोई और इकाई विधि में शिक्षण का स्वरूप संपूर्णता ज्ञान खंडों में नहीं, संपूर्णता है, ज्ञान खंडों में नहीं दिया जाता, संपूर्णता की बात करते हैं, लेकिन हाँ खंडों के माध्यम से पढ़ाया जरूर जाता है। देखिएगा खंडों के माध्यम से पढ़ाया जरूर जाता है, लेकिन उसमें संपूर्णता होती है कि संपूर्ण ज्ञान उनको दिया जाता है। बात करें इकाई शिक्षण विधि में मुख्य रूप से दो बातों का ध्यान रखा जाता है। दो बातें क्या क्या होनी चाहिए, बात करें। सबसे पहली बात है शिक्षण का उद्देश्य।
बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है जब आप यूनिट प्लान करते हैं, जब इकाई शिक्षण विधि को जब काम में लेते हैं, पढ़ाना है, आप यूनिट प्लान करते हैं, तो आपके दिमाग में सबसे पहले ये रहना चाहिए है कि ये उद्देश्य क्या है, इसका क्या उद्देश्य है बच्चों में। देखो मेन उद्देश्य क्या होना चाहिए, उद्देश्य क्या, आप देखो कौशलों की बात कर रहे थे अपन, भावनात्मक, ज्ञानात्मक, क्रियात्मक कौशल की बात अपन करते हैं, बोधात्मक। हमें स्पष्ट होना चाहिए कि हमारा ये टॉपिक, ये जो हम इकाई तैयार कर रहे हैं, ये किससे रिलेटेड है, जिससे बच्चों में कौन सा विकास होगा, भावनात्मक होगा, ज्ञानात्मक होगा, या ज्ञान उपयोग होगा, या क्रियात्मक होगा। इन बातों का हमें पहले से उद्देश्य निर्धारित होना चाहिए। दूसरी बात, विषय वस्तु की प्रकृति क्या है, विषय वस्तु की प्रकृति, नेचर क्या है इसका, किस स्तर के लिए है, ये भी हमें पता होना चाहिए। प्रकृति इसकी, नेचर इकाई की। देखो विषय वस्तु का विभाजन, अब हम देखो प्रकृति की बात करते हैं, जब हम यूनिट प्लान करेंगे तो विषय का विभाजन कैसे करेंगे, विषय वस्तु कंटेंट जो है उसका विभाजन कैसे करेंगे, उसका डिवीजन कैसे करेंगे। देखिए सत्र के अनुसार संपूर्ण पाठ्यक्रम को सत्र अनुसार विभाजित किया जाता है। सत्र अनुसार, जैसे कि एक सत्र है, उस सत्र के अनुसार पूरा यूनिट प्लान तय किया जाता है कि ये ये पढ़ाया जाएगा, ये ये इसके अनुसार होगा, ये ये अब पढ़ाया जाएगा, ये सब सारी बातें हैं। देखिए कैसे विषय वस्तु क्या है, देखें प्रस्तावना में सबसे पहले विद्यार्थी का पूर्व ज्ञान देखा जाता है और पूर्व ज्ञान के अनुसार ही शिक्षण के उद्देश्य बनाए जाते हैं। हाँ जी, बहुत महत्वपूर्ण है विषय वस्तु की बात। आप जो कंटेंट तैयार कर रहे हैं उस कंटेंट बच्चों की, बच्चों में पूर्व ज्ञान की बात देखिए, आप पढ़ा रहे हैं भारत, कोई टॉपिक ले लिया, भारत के राष्ट्रपति के बारे में पढ़ाना है, भारत के राष्ट्रपति के बारे में पढ़ा रहे हैं, अगर उनको भारत की राजधानी बेसिक वगैरह पता नहीं है, राष्ट्रपति होता क्या है, भारत की राजधानी क्या है, ये सब चीजें जब बेसिक पता नहीं होगा, बेसिक से शुरू किया जाता है। पूर्व ज्ञान की बात है, पूर्व पूर्व ज्ञान देखा जाता है, उस पूर्व ज्ञान उनका किस तरीके से है, उस पूर्व ज्ञान के अनुसार ही हमें शिक्षण के उद्देश्य तय करने चाहिए। ये कहता है विषय वस्तु कैसे तैयार करनी चाहिए। प्रस्तुतिकरण देखिए, प्रेजेंटेशन कैसे देंगे। प्रस्तुतिकरण में ये देखा जाता है कि कौन कौन सी शिक्षण सामग्री के तहत नवीन ज्ञान प्रदान किया जा सकता है। देखो अपने पास सामग्री क्या क्या है, हम प्रस्तुतिकरण कैसे करें जिससे बच्चों को हम नवीन ज्ञान प्रदान कर सकें, बहुत महत्वपूर्ण है। मूल्यांकन, देखो विषय वस्तु भी तैयार कर ली हमने और जो उसका प्रस्तुतिकरण भी कर दिया, तो मूल्यांकन उसका करेंगे। मूल्यांकन कैसे, मूल्यांकन बहुत जरूरी, इवैल्यूएशन कैसे करेंगे उसका देखें। नवीन ज्ञान प्रदान करने के पश्चात मूल्यांकन में यह देखा जाता है कि विद्यार्थी ने कितना नवीन ज्ञान प्रदान किया या प्राप्त किया। देखें क्यों उस, देखो मूल्यांकन कैसे करेंगे, उसके पास पूर्व ज्ञान कितना था, और ये जब विषय वस्तु और उसका जब प्रस्तुतिकरण क्लास में किया और उसके बाद जब बच्चों का इवैल्यूएशन किया गया तो एक तो पूर्व ज्ञान उनके पास कितना था और अब ज्ञान क्या है, इन दोनों की समीक्षा की जाएगी, मूल्यांकन किया जाएगा। यही है मूल्यांकन की बात। अब अन्य शिक्षा शास्त्रियों के अनुसार, अन्य शिक्षा शास्त्रियों ने भी इकाई विधि के तीन चरण बताए, स्टेप बताए तीन। देखे क्या, पहली बात प्रस्तावना तैयार होनी चाहिए, दूसरा विकास, तीसरा पूर्ति। पहले तो प्रस्तावना तैयार करें, उसके बाद इसका विकास करें। विकास का मतलब इस, इसमें क्या क्या कंटेंट चाहिए, क्या क्या नहीं चाहिए, और उसके बाद तो पूर्ति, इसमें क्या कमी है, क्या हमें चाहिए, उसकी पूर्ति करें। मॉरिसन के अनुसार, मॉरिसन के अनुसार शिक्षण विधि के पद क्या है देखें। सबसे पहले अन्वेषण, खोज करें क्या, दूसरा प्रस्तुतिकरण करें, तीसरा आत्मीकरण, खुद देखें कि क्या है क्या नहीं है, क्या हमारे उद्देश्य को पूरा करने वाला है या नहीं है वो देखें। संगठन और सुव्यवस्थीकरण, जो जो कंटेंट हमने दी है उस कंटेंट का संगठन करें, उसको एकत्रित करें और उसको सुव्यवस्थीकरण करें, सिस्टमेटिक ढंग से उसको देखें। आत्म अभिव्यक्ति, वाचन, मूल्यांकन, बच्चों का मूल्यांकन करें कि उन्होंने कितना सीखा, पूर्व ज्ञान कितना था और अब अब के ज्ञान में कितना अंतर, हम नवीन ज्ञान कितना दे पाए हैं और जो हमारा उद्देश्य निर्धारित था क्या वो उद्देश्य पूरा हो पाया है। ठीक है, तो ये मूल्यांकन करें। इसके दोष की बात करें, दोष क्या है इस प्रणाली के? इस विधि का मुख्य दोष, इसमें समय बहुत अधिक लगता है, समय बहुत अधिक लगता है, कक्षा में नीरसता आती है, कक्षा में नीरसता आती है। देखो समय बहुत लगता है मतलब ये है कि जब हमें यूनिट प्लान करना पड़ता है पूरे सत्र का, उसे डिवाइड करना पड़ता है, सब कौशलों का ध्यान रखना रखना पड़ता है, सब कौशलों के अकॉर्डिंग हमें अपना कंटेंट तैयार करना पड़ता है। और अगर उसमें भी कौन सी सामग्री या जो कंटेंट हमारा उद्देश्य है उसमें कुछ आवश्यकता है, उसकी पूर्ति हम किस तरीके से करें, उस उन कंटेंट को खोजना पड़ता है। दूसरी बात ये भी जो इस जिस लेवल की हम बात करें जिसका उद्देश्य है उसके लेवल का टीचर है या नहीं है, उसकी पूर्ति टीचर कर पाएगा या नहीं, और ये बेहतर तरीके से एक्सप्लेन कर पाएगा या नहीं, इस, इस सब में एक्सप्लेन जब करेगा तो कक्षा में जब बहुत टाइम अधिक लगता है, क्योंकि इसको एक एक यूनिट यूनिट प्लान करने में लग जाता है, उसके बाद प्रस्तुतिकरण करते हैं, फिर उसका संगठन करते हैं, उसके बाद मूल्यांकन में वो टाइम लग जाता है। इससे क्या आती क्लास में नीरसता आ जाती है, रुचि नहीं रहती। इस विधि में केवल उद्देश्य पर आधारित कार्य किया जाता है, केवल उद्देश्य उद्देश्य बेस ही है।
उद्देश्य पर ध्यान दिया जाता है कि हमें ज्ञानात्मक, भावात्मक ये सब चीजें इस करनी है। जो पर्टिकुलर व्यक्तिगत की बात हम नहीं नहीं कर पाते क्योंकि व्यक्तिगत डिफरेंस होते हैं। पाठ्यक्रम को पूरा करने में कठिनाई आती है। जब यूनिट प्लान के अकॉर्डिंग काम करते हैं तो पूरे सत्र में कई बार पाठ्यक्रम भी नहीं हो पाता, क्योंकि टीचर पूरे साल इन्हीं में उलझा रहता है, मूल्यांकन करता है, प्रस्तुतिकरण करता है, प्रस्तावना तैयार करेगा, उद्देश्य तैयार करता है, कंटेंट तैयार करता है, विषय वस्तु को तैयार करता है, फिर प्रस्तुतिकरण करता है, फिर इनका मूल्यांकन करता है। इसी तरीके से पूरे साल टीचर इन्हीं में बिजी रह जाता है और इस कारण कई बार पाठ्यक्रम भी पूरा नहीं हो पाता। बार बार ज्ञान का पुनरावृत्ति होना, बार बार ज्ञान की पुनरावृत्ति हो जाती है, वही ज्ञान बार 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 पुनरावृत्ति हो जाती है इस ज्ञान की कई बार, क्योंकि कई के अनुसार जी पूर्व ज्ञान से पूछा जाता तो जो ज्ञान है उनकी पुनरावृत्ति होती है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, अगली विधि पढ़ेंगे अगले पार्ट में। अगर आपको पसंद आ रहा हो तो अपने दोस्तों में शेयर करें और कमेंट करें, क्या कुछ सुधार, अगर मुझ में भी सुधार की आवश्यकता है तो आप जरूर बताएं और अपने दोस्तों में शेयर करें। ये कंटेंट आपके लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकता है तो हमें खुशी होगी। ये आपके लिए सेवा के लिए ही है। चैनल को सब्सक्राइब कर दें। देखने के लिए धन्यवाद।